नमस्कार आप देख रही है इपने नियूस मैं हूँ आपके साथ में मनिशा जा उतर प्रिदेश की जादत राजियों में सर्दी अब्जोर पकड़ रही है उतराखंड से लेकर कश्मीर तक पहाडों पर भारी बर्फबारी हो रही है जिसके चलते मैदानी इलाकों में ठिटरन वाली ठंडी पढ़ने लगी है ऐसे में केदारना धाम में शुकरवार को मौसम ने करवट ली और अचानक बर्फबारी शुरू हो गई बता दे कि धाम में एक फीट तक बर्फबारी हुई जिसके चलते तापार में गिरावट के साथ नदी नाले जमने लगे बर्फबारी के करण धाम में रह रहे लोगों को भारी परिशानियों का सामना करना पड़ रहा है धाम में अभी भी दोसों से लगभा करमचारी, मजदूर, महात्मा और पुलिस के जवान रह रहे हैं भारी बारिश की वज़े से धाम में चल रहे पुनर निर्मान कारे भी बाधित है बर्वबारी का दौर इसी तरह जारी रहा तो आने वाले कुस दिनों में धाम में पुनर निर्मान कारियों में जुटे सभी मजदूर भी वापस लोट जाएंगे वहीं बदरीनाथ धाम में भी मौसम निक करवट बदली है जिसके चलते वहाँ फिर से बर्वबारी शुरू हो गई यहाँ दिन में ही तापमान माइनस में लुड़क चुका है इस समय भगवान बदरी विशाल के कपाट शीत काल के लिए बंध है धाम में कुछ पुलिस जवान मंदिर की सुरक्षा में हैं और भारतिय सेना और आईटी बीपी के जवान सीमा पर तैनाथ हैं बता दें कि ओली में भारी बर्फबारी के बीच सैलानी क्रसमस मनाने पहुंचे हैं ओली के उपर छट्रा कुंड इस समय पूरी तरह से फ्रीज हो चुका है यहां पारा इतना जादा लुड़क चुका है कि पूरी जील पूरी तरह से जम चुकी है ओली में छट्रा कुंड जील का पानी पाला बन चुका है यहां परेटकों की भारी भीर उमर गई है रोपवे चेर कार पूरी तरह से पैक दिखाई दे रहा है और ओली के रिजॉर्ट पहले ही पैक हो चुके हैं वही ले में सीजन की पहली बर्फ बारी हुई है जिसके चलते पूरा इलाका बर्फ से ढग गया है घरों की छटों से लेकर सडकों तक बर्फ की मोटी चादर जम गई है यहां दूर दूर तक बर्फ के सिवा कुछ भी नजर नहीं आ रहा ऐसे में भारी बर्फ बारी के बाद आम जन जीवन भी अस्त व्यस्त हो गया है सडकों से बर्फ हटाने का काम जारी है बर्फ बारी के चलते लेह का पाराश शुनिस से नीचे बना हुआ है मालूम हो कि कश्मीर में अधिकतर स्थानों पर नियूंतम तापमान जमाव बिंदू से उपर दर्च किया गया मौसम वग्यानिकों ने रविवार से दो दिन तक केंद्रिया शासित प्रदेश में कुछ स्थानों पर हल्की एवं मध्यम बर्फबारी का पुर्वानुमान लगाया है मौसम वग्यानिक ने कहा कि 26 दिसंबर शाम से लेकर 28 दिसंबर दो पहर तक पश्चिमी विक्षोब के कारण अधिक दवाब बनने का अनुमान है तो फिलाल के लिए इतना ही देशर दुनिया की तमाम बड़ी और हम खबरों के लिए बनी रही एबियन नियूस के साथ